हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? अगर आप भी computer यूज़ करते हो और इंटरनेट का इस्तेमाल करके फाइल को डाउनलोड करते हो तो आपने कभी ना कभी रार या Zip फाइल को डाउनलोड किया होगा। बट क्या आपको ये पता है कि रार या Zip फाइल होती क्या है, इसका बेसिकली क्या यूज़ होता है और कैसे आप अपने computer सिस्टम में Zip या Rar File को ओपन कर सकते हो। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इसी टॉपिक के बारे में। तो वीडियो को समझने के लिए इसे ध्यान से और पूरा ज़रूर देखना। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगी।
मेरा नाम है जीतू और ECC Education में आपका स्वागत है।
दोस्तों, Zip और Rar दो फेमस फाइल फॉर्मेट हैं। आपने देखा होगा जब भी आप इंटरनेट से फाइल डाउनलोड करते हो तो वहाँ पे आपको ज़्यादातर फाइल Zip या Rar File फॉर्मेट में मिलेंगी। तो चलिए जानते हैं कि ये Zip और Rar होती क्या है। Zip और Rar File एक टाइप की आर्काइव फाइल फॉर्मेट है जिसमें आप कई सारी फाइल्स, फोल्डर और डॉक्यूमेंट्स को ऐड करके एक सिंगल फाइल में कन्वर्ट कर सकते हो। इस तरह की फाइल को हम Zip या Rar File कहते हैं। इस फाइल का सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि जैसे ही आप अपनी फाइल को कन्वर्ट कर देते हो Zip या Rar File फॉर्मेट में तो आपकी फाइल कंप्रेस हो जाती है और आपकी फाइल का साइज कम हो जाता है, जिसके बाद आप इस फाइल को किसी को भी सेंड कर सकते हो। और अगर आपको ये फाइंड करना है कि कौन सी फाइल Zip है या कौन सी फाइल Rar है तो ये बहुत इजी है। इसके लिए बस आपको फाइल के लास्ट में देखना होगा कि उसका जो एक्सटेंशन है वो Zip है तो इसका मतलब वो Zip फाइल है, और अगर उसका फाइल फॉर्मेट Rar है तो इसका मतलब वो एक Rar File है। तो इस तरीके से आप Zip या Rar File को पहचान सकते हो। आपने देखा होगा कि आप इंटरनेट पे जितनी भी फाइल डाउनलोड करते हो वो आपको वहाँ पे ज़्यादातर Zip या Rar File फॉर्मेट में ही मिलती हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि Zip और Rar File फॉर्मेट इंटरनेट से बहुत फास्ट डाउनलोड होती हैं, ये सिक्योर होती हैं और आपकी फाइल को करप्ट होने से भी बचाती हैं। आई होप आपको समझ आ गया होगा कि ये Zip और Rar File होती क्या है। तो अब हम जानते हैं कि कैसे आप अपने computer में Zip और Rar File को डायरेक्टली ओपन कर सकते हो। तो इसके लिए हम चलते हैं डायरेक्टली computer की स्क्रीन पे।
दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हो हम यहाँ पे computer स्क्रीन पे आ चुके हैं और अब हम जानते हैं कि कैसे किसी भी Zip या Rar File को कन्वर्ट किया जाता है या फिर उसे ओपन किया जाता है। तो इसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना पड़ेगा जिसका नाम है Win R A R. आप देख सकते हो ये सॉफ्टवेयर मैंने यहाँ पे डाउनलोड किया हुआ है और इंस्टॉल किया हुआ है। तो इसके, इसके बिना आप किसी भी Zip फाइल को या Rar File को ना ही ओपन कर सकते हो ना ही क्रिएट कर सकते हो। तो अब हम जानते हैं कि हम किसी भी फाइल को क्रिएट कैसे करते हैं और ओपन कैसे करते हैं Zip या Rar File में। तो सबसे पहले हम क्रिएट करना सीखते हैं। इसके लिए यहाँ पे ये दो फाइल हैं, मैं इन्हें सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद इनके ऊपर हमें राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ऐड टू आर्काइव का ऑप्शन मिलता है। इसके बाद यहाँ पे आपको एक और ऑप्शन मिलता है सेंड टू। तो आप सेंड टू में जाके भी डायरेक्टली अपनी फाइल को Zip में कन्वर्ट कर सकते हो, या फिर यहाँ पे ऐड टू आर्काइव पे क्लिक करते ही आपको एक मेन्यू शो होगा। आप देख सकते हो यहाँ पे एक मेन्यू पॉपअप शो हो गया है। अब यहाँ से ये पूछ रहा है कि आप अपनी फाइल को कौन से फॉर्मेट में कन्वर्ट करना चाहते हो। तो हमने यहाँ पे Zip पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ पे सिंपली हमने ओके किया। ओके करने के बाद यहाँ पे हमारी फाइल इस तरीके से कन्वर्ट हो गई। आपने देखा ये हमारी फाइल यहाँ पे कन्वर्ट हो चुकी है Zip फाइल में।
तो अब ये फाइल हमारी कन्वर्ट हो गई। अब कन्वर्ट होने के बाद अब हम इसे ओपन कैसे करेंगे? तो ओपन करने के लिए सिंपली हमें डेस्कटॉप पे यहाँ पे जो ये हमारी फाइल बन के आई है इस पर डबल लेफ्ट क्लिक करना है। डबल लेफ्ट क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम क्या करते हैं, इस तरीके से आ जाते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारी दोनों फाइल जो है यहाँ पे शो हो रही है, न्यू फोल्डर और कंट्रोल ए टू जेड से। तो हमें क्या करना है, यहाँ पे इस पॉइंट पे क्लिक करना है और एक्सट्रैक्ट टू पे क्लिक करना है। एक्सट्रैक्ट टू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमें आना है और हमें रखना है अपनी फाइल कहाँ पे, डेस्कटॉप पे। तो डेस्कटॉप पे क्लिक करना है। लेकिन उससे पहले हमें क्या करना है, जो भी फाइल है हमारी उसे यहाँ से हटा लेते हैं, डिलीट कर लेते हैं, क्योंकि अब जो फाइल आएगी वो कॉपी शो ना हो इसलिए, क्योंकि अगर हम इसे नहीं हटाएंगे तो यहाँ पे आ जाएगा कि आपकी फाइल ऑलरेडी बनी हुई है, तो आपकी फाइल यहाँ पे शो नहीं होगी। तो हम इसलिए इन दोनों फाइल को डिलीट कर लेते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ फाइल हमने डिलीट कर लिया। डिलीट करने के बाद यहाँ पे हमने डेस्कटॉप पे आके जैसे ही ओके करते हैं, आप देख सकते हो ये दोनों फाइल हमारी वापस यहाँ पे आ चुकी हैं। तो इस तरीके से हम अपनी Zip फाइल को या फिर Rar File को इस तरीके से क्रिएट कर सकते हैं और ओपन कर सकते हैं। आई होप अब आपको समझ आ गया होगा कि अपनी किसी भी Zip फाइल को या Rar File को किस तरीके से क्रिएट किया जाता है और ओपन किया जाता है। अगर आपके दिमाग में फिर भी इनसे रिलेटेड कोई भी डाउट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर मेंशन करें।
वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हाँ, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.